स्वागत है आपका softworld india के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। अगर आप एक Retail चैन या होलसेल बिजनेस रन कर रहे हैं और आप Payable को रिकंसाइल करना चाहते हैं तो ये Video आपको इस प्रोसेस में गाइड करेगा और आप इसे इजीली प्रोसेस कर पाएंगे। Payables रिकंसिलेशन प्रोसेस का यूज़ आपके वेंडर्स की ड्यू अमाउंट को क्लियर करने के लिए किया जाता है। ये रिपोर्ट ड्यू payments के लिस्ट को शो करती है। retailgraph में एक Payable report accurate financial data को इंश्योर करने के लिए किया जाता है। बिग और स्मॉल बिजनेस के थ्रू सभी payments को ट्रैक और रिकॉर्ड करने का ऑनगोइंग प्रोसेस है। अब जानते हैं Reconcile Payables के बारे में। इसके लिए सबसे पहले retailgraph के payments मेन्यू को सिलेक्ट करेंगे, फिर Reconcile Payables पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ से Reconcile Payables की न्यू विंडो शो होगी, जिसमें ड्यू payments लिस्ट शो होगा। जिस ड्यू पेमेंट की डिटेल्स को व्यू करना चाहते हैं उस पर क्लिक करके व्यू बटन पर क्लिक करते ही account, invoice number, due amount, actual due amount, adjusted amount and other information details show होगा। फिर आप क्लियर कॉलम से इनवॉइस नंबर पर टिक मार्क करके सेव बटन पर क्लिक करेंगे। अब जानते हैं वेंडर के थ्रू Reconcile Payable सर्च करने के बारे में। यूजर्स ड्यू अमाउंट payments को वेंडर वाइज भी सर्च कर सकते हैं। अब ड्रॉप डाउन लिस्ट से वेंडर नेम सेलेक्ट करेंगे जिसकी डिटेल्स आप व्यू करना चाहते हैं। फिर लोकेशन वाइज डिटेल्स व्यू करने के लिए लोकेशन को सिलेक्ट करेंगे। अब डेट अप टू को सिलेक्ट करते हैं, फिर व्यू बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद ड्यू अमाउंट इंफॉर्मेशन व्यू कर सकते हैं। फिर आप क्लियर कॉलम पर टिक मार्क करके सेव बटन पर क्लिक करेंगे। तो ये था retailgraph में Payable को रिकंसाइल करने से जुड़ा Video. We hope इस Video की हेल्प से अब आप ये प्रोसेस को इजीली एग्जीक्यूट कर पाएंगे। आप हमारी सपोर्ट टीम से भी प्रोसेस पर हेल्प ले सकते हैं। ऐसे और हेल्पफुल वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.